मैं फिर से आपके सामने प्रस्तुत हूँ यहाँ पर Subtraction का program लेकर के, subtraction of two eight bit numbers. तो लास्ट लेक्चर में हमने लेक्चर फोर में हम लोगों ने Subtraction का program देखा था, जिसमें कि हम लोगों ने एक इंस्ट्रक्शन लिया था और उसी जो डेटा इनपुट अवेलेबल था वो उसी इंस्ट्रक्शन में ही अवेलेबल था, जिसमें कि हम लोगों ने instruction M V I instruction का इसमें यूज़ किया था, M V I A comma thirty two H and M V I B comma thirty two H. तो यहाँ पे मैं Subtraction का ही program लेने आई हूँ, लेकिन यहाँ पे आपका जो डेटा है वो आपका memory location पे अवेलेबल है। ठीक, तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम में आपका two thousand fifty H memory location पे फर्स्ट डेटा अवेलेबल है और two thousand fifty one H memory location पे आपका सेकंड डेटा अवेलेबल है, और जो Subtraction के बाद जो रिजल्ट आएगा वो आपका two thousand fifty two location पे आपका अवेलेबल है। ठीक है, तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसका फ्लो चार्ट तो हम लोगों ने जैसे पहले बनाया था उसी तरीके से इसका फ्लो चार्ट भी रहेगा जैसे कि पहले था। क्या था आपका, एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। टेक the first number, ठीक है, स्टार्ट स्टार्ट, ठीक है, take the take first number first number from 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 two from two thousand fifty H location, ठीक, फिर फिर इसके बाद में take second number second number from two thousand fifty one H, ठीक, एंड फिर subtraction of two numbers subtraction of two numbers and after that आपका result store result store on two thousand fifty two H। ठीक है, तो ये तो आपका हो गया फ्लो और लास्ट में आपका स्टॉप। ठीक है, तो स्टॉप तो सभी में रहना ही है। तो ये हो गया इसका फ्लो चार्ट। तो अब इस वाले इस, इस program में हम लोग जो इंस्ट्रक्शंस का यूज़ करेंगे, सबसे पहले उस इंस्ट्रक्शंस को समझ लेते हैं। तो एक एक करके मैं इंस्ट्रक्शन को बताने जा रही हूँ। तो इंस्ट्रक्शन को समझते हैं। तो सबसे पहले जो इंस्ट्रक्शन है मेमोरी से डेटा को लेने के लिए जो इंस्ट्रक्शन का यूज़ करूँगी, मैं यूज़ कर रही हूँ आपका LDA, पहला instruction L D A एट, यहाँ पे आपका आएगा सिक्सटीन बिट एड्रेस, ठीक है, जहाँ से आपको डेटा लेना है, ठीक है। इस इंस्ट्रक्शन में आपका जैसे इस वाले program में हम लोग टू थाउजेंड फिफ्टी memory location से डेटा को ले रहे हैं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, जो यहाँ पे इस पर्टिकुलर program में लिखेंगे L D A two thousand fifty H. तो ये क्या करेगा आपका two thousand two thousand memory location से आपका डेटा, ठीक है, ये है आपकी memory location, ठीक है, two thousand fifty memory location पे जो भी वैल्यू है, सपोज अगर मान लीजिए यहाँ पर आपका थर्टी टू है, ये वैल्यू आपकी एक्यूमुलेटर में लोड हो जाएगी, ठीक है। तो this instruction load the given memory address to the accumulator, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका। तो एक ये इंस्ट्रक्शन हम लोग यूज़ करने वाले हैं। दूसरा इंस्ट्रक्शन जो है वो हम लोग यूज़ करने वाले हैं इसमें STA, ठीक है, two sixteen bit address address, ठीक है। तो सपोज अगर मैं यहाँ पे लिखूँ S T A two thousand fifty two H, तो ये क्या करेगा आपका एक्यूमुलेटर के कंटेंट को गिवन memory location पे स्टोर कर देगा या गिवन memory location पे कॉपी कर देगा। That means कि ये आपका क्या करेगा two thousand fifty two location है, ठीक है। तो एक्यूमुलेटर के कंटेंट मान लीजिए आपका है सेवेंटी एच, तो ये जो सेवेंटी एच है वो आपका memory location पे आपका कॉपी हो जाएगा, ठीक है। ये ये फंक्शन ये इंस्ट्रक्शन करेगा। तो किसी भी डेटा को अगर हम लोग memory location पे स्टोर करना चाहते हैं मेमोरी में, तो हम इस इंस्ट्रक्शन का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो इस इंस्ट्रक्शन में जो सोर्स है वो क्या है आपका एक्यूमुलेटर है, और जो डेस्टिनेशन है वो क्या है आपका मेमोरी है। इसी तरीके से पहले वाले इंस्ट्रक्शन में आपका जो सोर्स है वो मेमोरी है <clears throat> और जो डेस्टिनेशन है वो कौन है आपका एक्यूमुलेटर। ये दोनों ही इंस्ट्रक्शन केवल आपके A register that means accumulator के साथ ही वर्क करते हैं, किसी और रजिस्टर के साथ वर्क नहीं करते हैं, ठीक है। एक तो ये इंस्ट्रक्शन का तो मेन जो हम लोग दो इंस्ट्रक्शन इसमें यूज़ करने वाले हैं, और इसके अलावा जो प्रीवियस पहले यूज़ किया हुआ है वही इंस्ट्रक्शन को यूज़ करेंगे। तो एच एल टी तो यूज़ कर ही रहे हैं, इसका मतलब होता है आपका स्टॉप, ठीक है। इसके अलावा जो इंस्ट्रक्शन हम लोग यूज़ करेंगे वो है आपका move move R D R S. ये तो आपको पता है ये क्या करता है आपका फॉर एग्जांपल हम लोग लिख सकते हैं मूव सी कॉमा डी। तो ये क्या करता है कि मेंशन रजिस्टर के कंटेंट को, ये सोर्स रजिस्टर हो गया, ये डेस्टिनेशन रजिस्टर की, सोर्स रजिस्टर से डेस्टिनेशन में डेटा को कॉपी कर देता है। ठीक है, इस रजिस्टर का इंस्ट्रक्शंस का यूज़ करेंगे हम लोग। ठीक है, तो और सबसे इम्पोर्टेंट जो इंस्ट्रक्शन है इसमें वो है आपका एस यू बी आर। ठीक है, एस यू बी है। ठीक है, ये सबसे इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, main instruction for the subtraction के लिए यूज़ करते हैं। तो आर का मतलब फिर अगेन यहाँ पे आर का मतलब मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ आर या फिर आर डी या फिर आर एस का मतलब क्या है, कोई भी आपका B C D E H और एल। तो एट जीरो एट फाइव में सिक्स जनरल पर्पज रजिस्टर होते हैं, कौन कौन से, B C D E N H L. तो इनमें से कोई भी रजिस्टर हम लोग R R D R S में जब भी लिखते हैं उसका मतलब यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपका ए रजिस्टर, ठीक है, तो इनमें से कोई भी रजिस्टर उन इंस्ट्रक्शंस में यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर भी आपका ये आर, आर डी और आर एस लिखा हुआ है। ठीक है, तो एक चीज़ ये हो गई। ठीक, अब इस इंस्ट्रक्शन को समझ लेते हैं। S U B R, suppose अगर मैं यहाँ पे लिखूँ S U B for example यहाँ पे लिखूँ सी, तो ये इंस्ट्रक्शन क्या करेगा आपका एक्यूमुलेटर के कंटेंट को सी रजिस्टर के कंटेंट से सब्ट्रैक्ट करेगा और सब्ट्रैक्ट करने के बाद रिजल्ट आपका एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। ठीक है, ये आपका ये instruction S U B instruction subtraction के लिए आपका मेनली यूज़ होगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ चुका होगा ये इंस्ट्रक्शंस के बारे में। अब हम लोग आ जाते हैं कि हम लोग program कहते हैं, फ्लो चार्ट हम लोग देख ही चुके हैं। अब एक एक करके हम लोग फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंगली इस इंस्ट्रक्शंस को यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, तो पहला फ्लो चार्ट आपको याद होगा कि उसमें पहला था कि टेक the first number. तो take the first number number के लिए हम लोग लिखेंगे, कहाँ से लेना है आपको, memory location से। तो ये इंस्ट्रक्शन लिखेंगे LDA, किस लोकेशन से लेना है, टू थाउजेंड फिफ्टी, तो टू थाउजेंड फिफ्टी एच। ठीक है, अब यहाँ पे जब सेमी कॉलम लगा रहे हैं इसका मतलब क्या है आपका, आपका सेमी कॉलम का मतलब कमेंट्स। ठीक, तो हमेशा program में कोशिश करते हैं कि कमेंट्स लिखें जिससे कि हमें पता चलता रहे कि क्या हो रहा है बेसिकली इस program में। तो हमेशा इसका आदत डाल लीजिए कि कमेंट्स जरूर program में लिखेंगे। <clears throat> तो यहाँ पे आपका ये इंस्ट्रक्शन क्या किया, ये इंस्ट्रक्शन में आपका two thousand fifty H memory location ठीक है, से आपका एक्यूमुलेटर में डेटा कॉपी हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ब्रैकेट लगाने का मतलब है कि इस लोकेशन पे का डेटा। ठीक है, तो जब भी मैं ब्रैकेट लगाऊंगी इसका मतलब है लोकेशन का डेटा। फिर उसके बाद में अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि फर्स्ट डेटा हमने एक्यूमुलेटर में लिया और फिर से हम लोग सेकंड डेटा लेने के लिए भी हम लोग LDA का यूज़ करने वाले हैं, तो उसमें भी आपका सेकंड डेटा ए में आएगा। तो ले, लेकिन यहाँ पे आपका अगर हम दोबारा से LDA का यूज़ करेंगे तो एक्यूमुलेटर में वो सेकंड डेटा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो हम क्या करें, जब भी हम ये फर्स्ट डेटा लें उसको हम लोग एक दूसरे रजिस्टर में सेव कर लेते हैं। तो मैं इसको सेव कर रही हूँ मूव सी कॉमा ए। तो ये क्या करेगा, आपका एक्यूमुलेटर के कंटेंट की वैल्यू को आपका सी में स्टोर कर देगा। ठीक है, तो फिर जो भी फर्स्ट डेटा है वो आपका सी में आपको स्टोर हो गया। ठीक है, तो क्योंकि हम लोग ए का फिर से यूज़ करने वाले हैं दूसरा डेटा लेने के लिए, ठीक है, इसलिए ये वाला जो इंस्ट्रक्शन है वो इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है, इसका यूज़ ये है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे सेकेंड डेटा लेंगे, तो L D A two thousand fifty one. Second data हम लोग कहाँ से ले रहे हैं, फिफ्टी वन memory location से, तो ये लिया। तो ये इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, फिर से एक्यूमुलेटर के कंटेंट वैल्यू आपकी कौन सी डाल देगा, two thousand fifty one H memory location से ये वैल्यू आपकी एक्यूमुलेटर में आ गई। ठीक है, फर्स्ट डेटा ले लिया, सेकंड डेटा ले लिया, फर्स्ट डेटा आपका सी में, सेकंड डेटा ए में। ठीक है, अब जब हम Subtraction करते हैं तो one of the data come from the accumulator, तो एक डेटा तो आपका एक्यूमुलेटर में है ही है और दूसरा डेटा आपका सी में है। तो हम लोग लिखेंगे सब्ट्रैक्ट करने के लिए subtraction S U B C. तो ये क्या करेगा आपका, ये आपका सेकंड नंबर इसमें है ए और फर्स्ट नंबर सी में, तो ए माइनस सी और रिजल्ट आपका किस में गया, ए में। ठीक है, ये इंस्ट्रक्शन ने इसको परफॉर्म किया। अब आपका जो रिजल्ट है वो किस में है, एक्यूमुलेटर में, ए रजिस्टर में। अब इसको हमें स्टोर करना है, कहाँ स्टोर करना है आपको, two thousand fifty one location पे अकॉर्डिंग टू the problem. तो इसके लिए इंस्ट्रक्शन यूज़ करेंगे STA. तो रिजल्ट तो आपका एक्यूमुलेटर में ही है, तो कुछ हमें ऐसे दूसरे रजिस्टर में कॉपी करने की ज़रूरत है नहीं, तो लिखेंगे S T A S T A two thousand fifty two H. ठीक है, तो ये क्या करेगा आपका एक्यूमुलेटर के कंटेंट को two thousand fifty two H पे स्टोर कर देगा, ठीक है, इसको स्टोर कर दिया। अब आपका लास्ट में हम क्या लिखेंगे, आपका स्टॉप करेंगे एच एल टी, ठीक है, स्टॉप the program. तो ये इंस्ट्रक्शन आपका बेसिकली इस तरीके से वर्क कर रहा है, ठीक है। ये आपका इंस्ट्रक्शन जैसे कि मान लीजिए सपोज़ जब इसको हम लोग रन कराएंगे तो रन करा के मैं दिखा देती हूँ। सपोज़ अगर मैंने ये है आपकी मेमोरी memory locations, ठीक है, two thousand fifty H, two thousand fifty one H, two thousand fifty two H. मान लीजिए यहाँ पर है आपका, यहाँ पर यहाँ पर है आपका थ्री, ठीक है, और सेकेंड नंबर, ठीक है, थ्री और फिफ्टी fifty one fifty one पर है आपका फाइव, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये वाला जो टू थाउजेंड फिफ्टी वाला है वो आपका कहाँ पे गया डेटा, ये आपका गया आपका ए में, ए से कहाँ गया आपका सी में, ठीक है। तो सी में आपका गया थ्री और इस वाले से ये आपका गया ए में फाइव, फिर फिर ए माइनस सी होगा, तो ए माइनस सी, सी का मतलब हुआ आपका फाइव माइनस थ्री मतलब टू, ठीक है। ये आपका किस में जाएगा आपका ए में अगेन, तो आपका ये आपका ए की कंटेंट हो गया जीरो टू, और ये आपका कहाँ स्टोर हो जाएगा आपका टू थाउजेंड फिफ्टी memory location पे, ठीक है। तो two thousand fifty memory location पे आपका टू आपको शो होगा, जो भी इस memory location पे होगा वो। तो थोड़ा सा ये यूज़र फ्रेंडली हो गया, ठीक है। इसी सेम program को हम इनडायरेक्ट और भी अदर इंस्ट्रक्शंस के थ्रू भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसी सेम program को memory location के लिए ही डेटा अवेलेबल है उसको हम लोग इससे करेंगे दूसरे कुछ इंस्ट्रक्शंस का यूज़ करके, जैसे कि हम लोग एडिशन का program हम लोगों ने किया था। तो आज के लिए इतना ही, नमस्ते, बाय।